अब रुख करते हैं एक बार फ़र से अमित भारतवाच के हमारे सहीयोगी लगातार जोशीमट में मौजूद है और वहाँ से हर तस्वीर हर खबर आप सभी दर्शकों को सबसे पहले आज तक के मादम से पहुंचा रहे हैं अमित आप तक आवास पहुंच पा रहे हैं हमारी चले दुबारा हम संपर्क करने के कोशिश करेंगे अमित का और इस बीच आपको ये जो तस्वीरे दिखा रहे हैं इनके माध्यम से देखे देखे लोगों में दैशत भी है और ये बहुत गंभीर मामला है इसमें सीधा प्र अकेला नहीं चोड़ा जाएगा इस आपदा में इस संकट की घड़ी में लेकिन विस्ताफित किया जा रहा है तमाम तीरेसिक परिवारों को अभी तक शिफ्ट किया जा चुका है लेकिन लोग वहाँ पर नारेबाजी भी कर रहे हैं और आक्रोश में भी हैं मांट व्यू होटेल दो होटेल जो आपस में टकरा गए हैं बदरिनाथ हाईवे पे उन पर कारवाई आज से शुरू हो गई है लेकिन जो इन दो होटेल के मालिक है वो लोग नाखुश हैं अपना गुसा जाहिर कर रहे हैं आप लोग क्यों नाराज हैं इस वक्त पूरी का है अभी हमें पता चला कि मरूजाला कि कि संस्करण में इस तरह आया कि यह दोनों होटल मलारिन और होटल मांट वी को द्वरस्त करने के लिए यहां उनके टीम में आ चुके लेकिन आप मांट व्यू मांट व्यू के मालिक हैं आपको आपको कोई नोटिस सरकार की तरफ से म मिला कुछ भी नहीं हमें यहां तक भी सूचना नहीं कि आपका तोड़ा जा रहा है कहीं पर चाही के लिए ने पूचा गया तुम जिंद्य हो हो मरें हो तुमको भोजन चाहिए पानी चाहिए तुम दवाई चाहिए तुम क्या कर रहे हो तुम सिर्फ टैक्स देने के आपको खुद भी शिफ्ट होना पड़ेगा देखे आप शिफ्ट होना ही पड़ेगा कहा जाये हम रिलीव के कहा है इनके क्या है हमें कुछ पता नहीं है कमलेश भी है यहां पर जो मलार इन जिस बिल्डिंग के कंपाउंड में हम खड़े हैं जिसको गिराना है उसके उनर है नोटिस बता रहे हैं कि माउंड व्यू को नहीं मिला आपको मिला मैं आपको बताता हूं एक्जैक सिचुएशन यह था कि सुबह साड़े चार बजे अमार उजाला का एप्लिकेशन के तुर मुझे एक रियूज मिला कि मलारे इन और माउंड व्यू को गिराय जा रहा है तो इस तरीके की कोई भी official information हमें नहीं दी गई थी और administration को पूरा मालूम है कि हम अपना घर छोड़ के अपनी जान बचा के अभी एकदम शौक वाले situation में है हम वहाँ relief camp में रह रहे हैं यह सोच रहे हैं कि मतलब कल क्या होगा और अचानक से हमको यह समाचार का बता चलता ह है कि property को धुहस्त किया जा रहा है अब हम लोग भी educated है हमें भी मालूम है कि property को धुहस्त करने से पहले due process of law follow किया जाता है जिसमें कि अगर property को धुहस्त करते हैं तो उसका valuation होता है जिसका मालिक होता है उसको compensation के बारे में बताए जाता है ताकि future secure हो जाए यहाँ पे यह सवाल पूछा कि यह जमीन जिनके नाम से है वो legal है कि नहीं है हमने उनसे उनका परीचाए पूछा तो उन्होंने हमें बस इस तरीक से बताए कि वो लोग यहाँ पर duty में है और उनका काम है कि वो लोग अभी survey ले रहे हैं तो हमें कुछ अधिकारियों को यह तक नहीं इसल तहसिल से निकाल के लाएं और यहां पर फिर प्रस्तुत करके discussion करें दूसरा जो मैंने point रखाता है जो valuation होता है वो बहुत ही subjective होता है उसमें area होता है property का location क्या होता है उसमें earning source क्या रहता है तो इन सभी parameters को ध्यान में रखते हुए एक fair valuation होनी चाहिए और फिर उस valuation के बाद उसका जो एक formula होता है